नमस्कार, मैं हूं प्रभाकर मणि तिवारी। आप देख रहे हैं मेरा खास कार्यक्रम पॉलिटिक्स विद प्रभाकर। भवानीपुर समेत पश्चिम बंगाल में विधानसभा की तीन सीटों पर उपचुनाव बीत गए, नतीजे भी सामने आ गए। आपको पता है नतीजे क्या रहे। आज मैं चर्चा करूंगा विपक्ष की, किस तरह इस उपचुनाव और इसके नतीजों ने विपक्ष का चेहरा, उसकी कमज़ोर स्थिति को उजागर कर दिया है। बताऊंगा किसको कितने वोट मिले, कितना घटा किसका वोट, कितना बढ़ा। करीब पाँच महीने पहले जब विधानसभा चुनाव हुए थे, उसमें भवानीपुर सीट पर किसको कितने फीसदी वोट मिले थे, इसकी चर्चा करूंगा और आ, आपको बताऊंगा किसको कितना नुकसान हुआ और क्यों नुकसान हुआ। सीपीएम उम्मीदवार भी मैदान में था, उसकी क्या स्थिति रही इसका भी जिक्र करूंगा। अब तक तो सुर्खियों में ममता की रिकॉर्ड जीत ही रही है, लेकिन आज मैं वो बातें बताऊंगा जिनकी ज़्यादा चर्चा नहीं हुई है। देखते रहिए, देखिए जच्चे रिपोर्ट। तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, मित्रों परिजनों के साथ शेयर करें और घंटी का निशान भी दबा दें। साथ ही आपको आज मेरे चैनल पर देखने को मिलेगा कोलकाता से बनारस, यानी हुगली से गंगा तक के ट्रेन के सफ़र के कोरोना काल में दूसरी लहर के बाद। तो दिखाऊंगा आपको यह ट्रेन यात्रा और इसके बाद अगला वीडियो आपको बनारस देखने को मिलेगा एक आध दिनों में। बनारस की अहमियत, बनारस के एक ज्योतिषाचार्य से बातचीत, बनारस के महामात्य जो महिमा है बनारस की अहमियत है। देखते रहिए तमाम वीडियोज़ और सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे भी आपको ऐसे वीडियोज़ देखने को मिलते रहें। तो चलिए देखते हैं आज उपचुनाव के नतीजों का पोस्टमार्टम करते हैं, किसकी क्या स्थिति रही। पश्चिम बंगाल में सबकी निगाहें थी भवानीपुर उपचुनाव पर, क्योंकि ममता बनर्जी मैदान में थी और रिकॉर्ड वोटों से जीत हासिल की, यह तो आप जानते ही हैं। लेकिन इस उपचुनाव के नतीजे ने विपक्षी राजनीति का, बंगाल में विपक्षी दलों की स्थिति क्या है, विपक्षी राजनीति का चेहरा उजागर कर दिया है। नेतृत्व में बदलाव और आंतरिक गुटबाजी से जूझ रही बीजेपी महज छः महीने पहले तक टीएमसी को भारी चुनौती देती नजर आ रही थी, लेकिन इस उपचुनाव में उसका खाता तक नहीं खुल सका। उसके विधायकों की तादाद भी लगातार घटती जा रही है। अप्रैल मई में हुए विधानसभा चुनाव में सतहत्तर सीटें जीतने वाली भगवा पार्टी के पास अब महज सत्तर विधायक ही बचे हैं। कांग्रेस ने तो भवानीपुर में उम्मीदवार नहीं देने का फैसला कर अपनी लाज बचा ली, लेकिन सीपीएम उम्मीदवार की दुर्गति हो गई और उसे नोटा से महज सत्ताईस सौ वोट ही ज़्यादा मिले। कई राउंड में तो पार्टी नोटा को मिले वोटों से भी पीछे थी। और भवानीपुर इलाका आप जानते हैं, इसका जातीय समीकरण पहले भी आपको मैं बता चुका हूँ। आबादी की विविधता की वजह से इसे मिनी इंडिया, मिनी भारत कहा जाता है। इलाके में करीब छियालीस फीसदी यानी 46 परसेंट गैर बंगाली हैं और 20 फीसदी अल्पसंख्यक या मुसलमान। ममता ने दावा किया है कि उनको इस बार हर तबके का समर्थन मिला है और चुनाव नतीजों के विश्लेषण से भी उनका यह दावा सही नजर आता है। बीते अप्रैल में विधानसभा चुनाव जब हुए थे तो यहाँ टीएमसी उम्मीदवार शोभन देव चटर्जी को सत्तावन दशमलव सात एक फीसदी वोट मिले थे, जबकि ममता को इस बार इकहत्तर दशमलव नौ एक यानी करीब बहत्तर फीसदी वोट मिले हैं। यानी पाँच महीने के भीतर ही टीएमसी का वोट प्रतिशत, वोट शेयर पच्चीस फीसदी बढ़ गया है। दूसरी ओर बीजेपी उम्मीदवार को पिछली बार यहाँ पैंतीस दशमलव एक छः फीसदी वोट मिले थे, लेकिन इस बार पार्टी की उम्मीदवार प्रियंका टिबड़ेवाल को बाईस दशमलव दो नौ फीसदी वोटों से ही संतोष करना पड़ा है। यानी टीएमसी का वोट शेयर जहां 25 फीसदी बढ़ा है, वहीं बीजेपी का वोट शेयर 13 फीसदी घट गया है। सबसे खराब स्थिति तो रही सीपीएम उम्मीदवार श्रीजीव विश्वास की, उनको महज तीन दशमलव छप्पन फीसदी वोट ही मिल सके और शुरुआती कई राउंड तक तो वो नोटा में जितने वोट पड़े थे उससे भी पीछे चल रहे थे, लेकिन उसको आ, उनको इस बात का संतोष हो सकता है कि आखिर में उनके और नोटा में पड़े वोटों के बीच करीब सत्ताईस सौ वोटों का अंतर रहा। बीते विधानसभा चुनाव में यहाँ लेफ्ट कांग्रेस गठजोड़ के तहत कांग्रेस ने उम्मीदवार मैदान में उतारा था, उसे चार दशमलव शून्य नौ फीसदी यानी करीब एक हज़ार ज़्यादा वोट मिले थे। अब सवाल उठ रहा है कि वर्ष 2011 में सत्ता से बाहर होने वाली सीपीएम क्या बंगाल की राजनीति में पूरी तरह अप्रासंगिक हो चुकी है? पार्टी के वरिष्ठ नेता रविंद्र देव कहते हैं, विधानसभा चुनाव में हमारा प्रदर्शन बेहद खराब रहा और खाता तक नहीं खुला था। अब छह महीने से भी कम समय में यह उपचुनाव हुआ तो हमें संगठित होने का मौका नहीं मिल सका, लेकिन नतीजा इतना खराब होगा इसकी उम्मीद नहीं थी। उनका आरोप है कि मुख्यमंत्री को जिताने के लिए पूरा सरकारी तंत्र मैदान में उतर गया था।
दूसरी ओर हाल तक सीपीएम की सहयोगी रही कांग्रेस के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष सांसद प्रदीप भट्टाचार्य का कहना है <coughs> कि सीपीएम की इतनी दुर्गति होगी यह किसी ने कल्पना तक नहीं की थी। अगर हमने उम्मीदवार खड़ा किया होता तो इससे कई गुना ज़्यादा वोट मिले होते। शमशेरगंज और जंगीपुर के नतीजे इसका सबूत हैं। प्रदीप भट्टाचार्य के मुताबिक नतीजों से साफ है कि हमारी पार्टी यानी कांग्रेस बंगाल की राजनीति में अब भी प्रासंगिक है। अब बात बीजेपी की स्थिति की, बीजेपी की अंतर्कलह की। दरअसल भवानीपुर सीट पर उपचुनाव से पहले ही बीजेपी में आंतरिक कलह भी लगातार तेज हो रही थी। मतदान और यानी उपचुनाव से ठीक पहले जहां आसनसोल के सांसद बाबुल सुप्रियो ने टीएमसी का दामन थाम लिया था, वहीं प्रदेश अध्यक्ष दिलीप घोष को कार्यकाल पूरा होने से पहले ही अचानक हटा दिया गया और उनकी जगह बालूरघाट के सांसद सुकांत मजुमदार को पार्टी की कमान सौंपी गई। तेजी से बदले इस घटनाक्रम से साफ है कि बीजेपी कभी चुनौती देने की स्थिति में नहीं थी और चुनाव अभियान के दौरान भी केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी और स्मृति ईरानी के अलावा कोई बड़ा नेता नजर नहीं आया। जहां तक प्रियंका टिबड़ेवाल को टिकट देने का सवाल है, पार्टी के सामने दूसरा कोई विकल्प भी नहीं था। पहले मिथुन चक्रवर्ती समेत कई बड़े नामों से चर्चा की गई थी, लेकिन सबने हाथ खड़े कर दिए थे, चुनाव लड़ने से मना कर दिया था। आखिर में पहले दो चुनाव हार चुकी प्रियंका को ही मैदान में उतारना पड़ा और इलाके में जातीय समीकरणों को ध्यान में रखते हुए <coughs> बीजेपी की उम्मीद थी बीजेपी को कि प्रियंका चुनाव जीत भले नहीं सके, ममता को खासी टक्कर दे सकती हैं, लेकिन नतीजों से साफ है कि पार्टी के तमाम पूर्वानुमान गड़बड़ा गए। हालांकि नतीजों के बाद अब पार्टी के नेता चुनावी धांधली के आरोप उठा रहे हैं। मतदान के दौरान बीजेपी ने करीब दो दर्जन शिकायतें चुनाव आयोग को भेजी थी, लेकिन आयोग ने निराधार बताते हुए उनको खारिज कर दिया था। तो इन उपचुनाव ने एक बार फिर टीएमसी और ममता बनर्जी की ताकत साबित कर दी है और विपक्ष के चेहरे का नकाब उतार दिया है। आज के लिए बस इतना ही। देखते रहिए घुमक्कड़ी के वीडियो भी, बनारस के वीडियोस भी, राजस्थान के वीडियोस। फिलहाल धन्यवाद, नमस्कार।